Hi Hello Guys, एक्वार फीरतूत्व अड़ा स्वागत है। आज जैसी जेड़ा टोपिक करन जा रहे हैं, वह है फिश कुक्री। फिश कुक्री दिवेच आज जैसी पढ़ाँगे कि फिशजी है किने तरह थे फिश यूज कितेजान दी है। क्लासिफिकेशन फिश की हुं दी है ते हाउ टू चूज फिश फिश नो की वे चूज किता जांदा यह तेन टोपिका जैसी होड़ी होली करके पढ़ें जा रहे है तो तुसी स्क्रीन ते देख पा रहे हों होंगे सब तो पिलना फिश कुक्री देविच की कह रहे ने फिश मैनी अट्रेक्टीव एंड सैटिस्फाइंग डिशीज बिल्कुल फिश को जेडिया डिशी बाण दिया ने बहुत ही जादा अक्ट्रेक्टीव हों दिया, ने तो सैटिस्फाइंग मतलँ कि वो शैटिस्फाइड कर दिया, सद्दे, खाने दे बेच पर पूर अनांद ले हों दियाने सानु हर तरिक्के दा सेटिफिकेशन दियाने जिवे प्रोटीन नूट्रेशन प्रोवाइड कर दियाने फिश इजे हाई प्रोटीन फूड सो एदे बेच प्रोटीन बहुत जारा मात्रा बेच होंता है सप्लाइंग ओन एन एवरेज ए लिटल मोर देन फाइव ग्राम्स ओफ प्रोटीन पर एडिवल ओंस ओंस मतलब हुंदा एक पीस पर ओंस ते किनना फाइव ग्राम चेड़ा प्रोटीन फिश ते विच प्रापत कर दिया सी फिश कुड़ भी गोट फ्रों कितो मेल दिया लेक्स विचों, रीवर्चों, ओफ सीज ठीक है? लेक्स विचों ते रीवर्चों फिश घीडियां मिल जयन दिया ने fresh water fish are considered to be superior in flavor भिलकुल to salt water fish केंदे ने कि fresh water तो जड़ी fish मिल दिया ना वो ज्यादा flavor दे बदिया हूं दिया salt water fish ना लो तेक है जड़ीया असी salt water तो fish जड़ीया हूं दिया ने ओना तो fresh water आले जड़ीया वो ज्यादा flavorful मननी गई या a fish that has fat is superior in flavor to lean fish ये भी गाल बिलकुल सही है कि जड़ी फिश दे वेच fat ज्यादा मात्रा वेच हूं दा ज़ा फैट हूं दा या ओदा वी flavor जड़ीया नालो बदिया हूं दा या superior हूं दा या this season also has a bearing on the fish for better taste बिलकुल season भी मैटर राखदा है कि फिश दा टेस्ट की वेदा हूना है क्योंकि season दे according ही फिश दा टेस्ट चेज हूं दा रेंडा है the fat content helps to determine the method of preparation fat content जिनना फिश दे वीच fat हूं दी है ओँ helps कर दिया है कि उस नू केड़ी मैथड दे नाल प्रिपेर किता जावे boiling किता जावे, broaching किता जावे roasting किता जावे that is depend on the fat inside the fish fish that has fat will produce superior eating quality if baked or boiled because of their natural fat which keeps them from drying during cooking fat कि कर दिया जिवे केंदेने की quality नू बदा हूं दिया खान दे बचे जिवे केंदेने नू बेक किता जादा जादा fat आली नू जावेल करिये कि या जब दे नेचिरल fat हूं दिया जबे मैं दस्या और जड़ी ओदे अंदर natural fat हूं दिया वो फिशुनूं ड्राइंग हो टो बचा के रख दिया जोरो कोक किता है जान दा न अवो पूरी तरह ड्राइं हो इन हो दिदी फिशुनूं जेदे कार merch की है टेस्ट जेरा बाद जान दा बदियां हो था लीन फिश आर वेस्ट ए अरस बेस्ट पोउचड पॉय्लिंख और स्टीम में नैầnर भीङ्ट शेयलर दियां चीक है, वो कोकिंग करते से हम उन्हों होल्ड करके रख देया, फिश नू, तो फ्लेश जेड़े होदे, आले दुआले गेडिया होदिया, पंकडिया होदिया, वो कह सकते, बोथ लीन एंड फिश विद फैट कैन भी सोटद एंड फ्राइड विच गिव एक्सलेंट रिजल् बिल्कुल, फिश तो एक स्टोक भी बन दा, जिनू, फुमे केंदे हो, फुमे दे, पोईजाओं, फुमे दे, पोईजाओं केंदे हो, फुमे दे, पोईजाओं केंदे हो, फुमे, फुमे दे, पोईजाओं, इस फुमे दे, पोईजाओं, इस फुमे दे, पोईजाओं, औस पता होना चाहिए था है फिश स्टोक नो किया जंदा है तो आउगे क्लासीफिकेशन ओफ फिश दे बढ़ देख दिया क्लासीफिकेशन भीच तेन तरह दी फिश जाद रखनेया तुसी ये देवर्च तुसी एक चार्ट बना लेना ये ज़ेदे वेच तो इसी लाइनिंग मारके तेन थलले नू ढना ओलेना औरवेचे एक वाइट कि फिस्ष ओईली फिछ तीसरी फिछ इस सेल फिश हहitas थेन फिश जा जड्रकर कार दीना है, जैंक दिए कैंदे जड़ लें अलब्या up में ऊटिएं और है जड़ ओलेफ्छ फिश देन जड़ फाइब सिह काहको ऐंदाधा, जड़ार याद रखनी जड़ी जड़न कैने जलन ब्रफी फ्लत इन ऑन आट रहें, इलन और उस नुसम वाइट फिश दे वेच ओयल हुन्दा जिन्नों के अंदना फैट दस या सिंग में फैट हुन्थी या लीन फिश दे वेच फैट नहीं हुन्थी लीन फिश दे वेच देख दे फैट फिश एद वेच फेल्ट पाउम फ्रेट ब्रिल ли winding soul urban soul Days Turbots संगाड़ा हुलिवर मालावार शोल ठीक है यह सीगा है लीन फिश दे अग्जेमापल जैड़ी पहेली हागी वाइट फिश दे वाइट शेविक ओधे नाली लीन फिश दे ले गब लेख देनिया, oily fish दे पेचे केडियां केडियां, example, oily fish येडियां हुन दिया, oily fish ये स्पूरियां oily हुन दिया, ये पेचे आगी, salmon, mackerel, herrings, malabar, sadness, hilsa, bindi, salmon trot, trot and skat, ये जेडियां हुन दियां ने, ये oily fish वेचे हुन दिया, जो oily fish दे थले, इना दे नाम लेक देनिया, उस्तो बाद आगिया, selfish, selfish दे वेचे दो तरह निया, fishes हुन दियां, molishes दे, crustians, molishes के हुन दाया, clams, muscles, scallops and oyster, ये निया, molyos, selfish हुन दियां, जेडे, पूरी तरह गोड हुन दे, जेडे, आपा, cryfish, lobster, lobster, prawns हुन देया, shrimps हुन देया, ये जेडे हुन देया, crustians, molyos थे crustians, ठीक है, crustians जेडे हुन देया, cryfish, lobster, prawn, shrimps, scapes, ये जेडे हागे, ये सारे selfish में चों दे, तीजी कीडिया, selfish, पहली के दीजी, whitefish, lean fish, दुजी, oily fish, तीजी, selfish हागी, So, how to choose fish, मतलब की केडे केडे point, जेडे आपा, consider करने या, जदो असी, fish लें जाने या, खरिदन जाने या, पर chase करने जाने या, So, fresh fish दा कीवे पता लागदा तो, एदे point आशी देख देया, केंदे quantity in fresh fish is determined, determined by the condition of the skin, which should be shiny and of good color, सब तो पहला है, ये, shyness हुन दिया, brightness हुन दिया, अगर fish देवेच, brightness है गिया, ओधा color जेडा है, फिका नहीं प्या, good color है, ओफ्रेश हा, ते white fish देवेच, second point मेंच की हुन दाया, फ्रेश जेडे हुन देया, fish दे, ओ रेली white हुन देया, ओ कई बार केंदे न, एक yellow जे हो या, फेड दी हो या, ओ फ्रेश फिश दी निसानी निया, अगर पूरी तरा white ने, ओ फ्रेश फिश दी निसानी निया, तीजा कहे रहे ने, कि दी बोडी शुड़ी रेधर हैवी, इन रेलेशन अफ दी लेंथ एड दी फ्लेश वर, प्लम्प एड श्प्रिंगली, कैंद पार की जेडी ओधी बोडी हा, मतलब पार कैलो, ओ थोड़ा हैवी होना चाहिदा, एन की लेंथ दे साब देनाल देखना, ठीक है, ओ देखना कि तुछी जिननी ओधी लेंथ होरे साब देनलोधा पार हैगा का नहीं हैगा हैगा, जड़े दे फ्लेश थोड़े प्लम्प ते स्प्रिंगली हैगे जा नहीं हैगे, ओध या अखा चाहे करनी हा, चोथे पॉइंट दे पेचे कह रहे है, कि ओ ब्राइट होने चाहिदी है अखा अगर ब्राइट हो फ्रेश गिल्ज शुड़े रेड जेडे फिश दे गिल हुं दे दो में पास गिल्ज लगे हुं दे ना ओ रेड होने चाहिदी है, जे रेड आ तो फ्रेश अगर फ्रेश नस दी फिश शूट है वे प्लिजन स्लाइटली सॉल्टी स्मेल ठीक है, अगर होने की और दो ओर नेते तो जेखने करने चाहिदी हमें स्मेल स्पीश चाहिए ऑईते प्लिजने संतरी तेख्टी स्मेल अगरों रेऊ चाहिदी सेख्टी सेनैं। कि आसमाते चोट कीषी थीपन ईशाना की तुसनी अधिम्न सबस्कांड़ाइब 15वा ज्र१ हून्हा है, थिक हैं थे, करें एक यह Nई अगर ते, और नहीं शही है, जी फिंगर पाके देनी है, if the imprint of the finger remains after it has been pressed, जगर वो बापस आ रही है, imprint मतलर की बापस आ रही है, फ्रेश है, अगर नहीं बापस आ रही है, वो नहीं फ्रेश हागी, तो scales देखने है, scales come out themselves, then the fishes stale, अगर ओधे scales हो अपने आप जड़े बाहर आ रहे है तो फस्टेल हो राफ फ्लेश शुट नोट कम अवे फ्रॉम दी बॉंड्स एज इस साइन ऌफ फिस डितरी निस दीक है डितरी निकी यह कि ओजे जड़े बांस ने भार नहीं आःए बार नहीं हो थाए अगर सिद्धी हो आई अगर स्टीफ नहीं हागी ओफ्रेश नहीं हागी जो उस तोब आद कहरें ने फिश्ट जएडई है स्टोर किती जा सक दी एक ३ब जन्य सल्सीयस थे विच उन्न स्टोर करना चाहिए है अगर तोसी सेज जन्य फिश्ट स्टोर केता करना है 1ड बीच त देवेच के जेरे बेचा सी पढ़िया फिश की हुंदी है, क्लासिफिकेशन ओफ फिश ते प्वाइंट कंसाइडे तू स्लेक्शन ओफ फिश. थेंक यू.